आत्मा पाँच, क्या हम विश्वास किए बिना अमर आत्मा के अस्तित्व की खोज कर सकते हैं? और लिखिए दिखाता है, हमें पता चलता है सकते हैं आत्मा का हमें विश्वास, अस्तित्व बिना, और अमर आत्मा की। कैथोलिक चर्च इसका जवाब देता है, हाँ, हम कर सकते हैं। हमारा दिमाग कुछ ऐसी चीजों की खोज करने में सक्षम है जो विश्वास के लिए आवश्यक है, इसलिए यह उन्हें विश्वास का एक लेख भी बनाती है। लेकिन यह खुफिया हमसे पूछता है, क्योंकि हम वयस्क हैं और हमें बुद्धिमान होना चाहिए, ताकि हम खुद को खोजने का प्रयास करें। तो एक गहरा तरीका है जो किया जाता है, उदाहरण के लिए, एक यथार्थवादी दार्शनिक दार्शनिक अरस्तू के साथ। उन्होंने अनुभव से शुरुआत की और उन्होंने कहा, हम अपने अंदर जीवन की तीन डिग्री देखते हैं, जैविक जीवन की एक डिग्री, विकास, श्वसन, पोषण, प्रजनन के इन संकायों के साथ हमारा सुगंधित शरीर। हम देख सकते हैं कि यह शरीर भ्रष्ट है, यह मृत्यु के साथ मरता है। दूसरा, हम अपने अंदर एक संवेदनशील जीवन देखते हैं, जो जानवरों के साथ आम है और जिसका आसन मस्तिष्क है, जाहिर है। यदि मस्तिष्क प्रभावित होता है, तो हमारा संवेदनशील जीवन गायब हो सकता है। तो अरस्तू के अनुसार, यदि यह संवेदनशील जीवन मस्तिष्क से जुड़ा है, तो ऐसा इसलिए है क्योंकि जब मस्तिष्क मर जाएगा, तो वह भी गायब हो जाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि इस संवेदनशील जीवन से परे, हमेशा एक वस्तु के रूप में संवेदनशील चीजें होती हैं, जैसे कि इस वस्तु को देखना। यह एक भौतिक वस्तु है, इसलिए छवि संवेदनशील है, यह मेरी आंखों में है, यह अंगों से गुजरती है, आदि। तो हम देखते हैं कि हमारे अंदर दो संकाय हैं जिनमें से वस्तु, भले ही वह छवियों का उपयोग करती हो, संवेदनशील नहीं है। तो मैं बुद्धि के साथ एक उदाहरण दूंगा। उदाहरण के लिए, कल्पना कीजिए कि हम अनंत, एक अनंत शरीर की धारणा को समझना चाहते हैं। अनंत जैसी कोई चीज नहीं है। फिर कैसे हम इसका पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं? बहुत बार हम इसे एक विशाल, विशाल शरीर के रूप में सोचते हैं और फिर हम बिट्स आदि जोड़ते हैं। और इसलिए हम कल्पना करते हैं कि हम बिना रुके सिरों को जोड़ देंगे, तो यह अनंत होगा। तो हम एक छवि का उपयोग करते हैं, एक विशाल शरीर। लेकिन इस छवि से परे हमने अनंत की धारणा को समझा, एक ऐसा प्राणी जिसकी कोई सीमा नहीं होगी और इसका प्रतिनिधित्व नहीं किया जा सकता है। हम एक सीमित शरीर का प्रतिनिधित्व कर सकते हैं, लेकिन हम समझ सकते हैं कि एक अनंत शरीर क्या है, इसे खींचने में सक्षम नहीं है। इसलिए यह समझ, यह अवधारणा शारीरिक पक्ष से परे जाती है, भले ही वह इसका उपयोग करता हो। आइए अब हम एक उदाहरण लेते हैं, मन के अन्य संकाय में इच्छा। जब कोई युवक किसी युवा लड़की से मिलता है, तो वह उससे प्यार करेगा क्योंकि वह सुंदर है, क्योंकि वह उसे आकर्षित करती है। तो संवेदनशील प्रभाव, जो कि जानवरों के साथ आम है, खेल में आता है और फिर आइए कल्पना करें कि थोड़ी देर बाद उसके साथ एक दुर्घटना होती है जो उसे पूरी तरह से या एक बीमारी से विकृत कर देती है। अधिकांश यह कहते हुए चले जाते हैं, मेरे पास और कोई भावना नहीं है।
और कुछ अपनी बुद्धि के साथ यह कहने में सक्षम है कि मैं उसे कभी नहीं छोड़ूँगा, मैंने उसे चुना जब वह अपने लिए सुंदर थी। मैं उसके साथ रहूँगा, मैं उसे नहीं छोड़ूँगा। यह बुद्धि है जो प्रेम करने की इच्छा को आज्ञा देती है। प्यार करने की इच्छा जो एक वास्तविक, ठोस प्रेम है, लेकिन जो हम महसूस करते हैं उस पर आधारित नहीं है, जो कि हम जो समझते हैं उस पर आधारित है। इसलिए इसका एक उद्देश्य होगा, जो न केवल आनंद की भावना है, बल्कि उससे भी अधिक है, यह समझ है कि यह अच्छा है। तो हमारे पास हमारे दो संकाय हैं जो पदार्थ से परे जाते हैं, उनकी वस्तु केवल भौतिक नहीं है, भले ही वह मस्तिष्क की सहायता पर निर्भर हो। इसके अलावा, आधुनिक विज्ञान इसे थोड़ा बहुत पहचानता है। हम पाते हैं कि हमारे पास वानरों के साथ मौलिक रूप से नया डीएनए नहीं है। हमारा मस्तिष्क कभी कभी कम कुशल होता है, लेकिन फिर भी, भले ही बुद्धि और इच्छाशक्ति का डीएनए न हो, हम पाते हैं कि वे मौजूद हैं। हम इसका अभ्यास कर सकते हैं, न कि जानवर जो हमेशा समझता है, संवेदनशील चीजों को समझता है, जिन चीजों की वह कल्पना कर सकता है। यह हम में दो संकायों के अस्तित्व के आधार पर है जो अपनी वस्तु के माध्यम से पदार्थ से परे जाते हैं, इसलिए वे जो देख रहे हैं, वह अरस्तू स्पष्ट रूप से कहेगा, इसलिए वे केवल भौतिक नहीं हैं। उनका कारण, बुद्धि और इच्छा, पदार्थ से परे है, वे कहीं और से आते हैं। वे आध्यात्मिक हैं, और इसलिए, चूँकि हम एक ही प्राणी हैं, यह एकीकृत प्राणी, शारीरिक, संवेदनशील, आध्यात्मिक, एक ही।